दोस्तों, बहुत सारे कमेंट्स थे मेरे पास tata teleservices share के बारे में। हालांकि और भी बहुत कमेंट हैं, लेकिन मैं आप सभी की क्वेरी ले नहीं पा रहा हूँ। लेकिन tata teleservices के लिए यहाँ पर बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि क्या सर ये थोड़ा सा नीचे आ गया है, क्या अभी हम इसमें एक बाइंग पोजीशन बना लें? तो दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये वीडियो आप सभी के लिए बना रहा हूँ। सारी चीज़ें परफेक्ट लेवल्स आप सभी को बताऊँगा, कब ये आप सभी को शेयर बाई करना चाहिए, क्या अभी लेकर आप फंस जाएंगे, ये सारी बातें मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों, सबसे पहली और एक अच्छी बात कि अब इस शेयर के अंदर नॉर्मली ट्रेडिंग हो रही है, जो कि एक बहुत पॉजिटिव बात है। नहीं तो upper circuit, lower circuit, upper circuit, lower circuit, इसी तरह का बिहेव इस शेयर में हमें लगातार पिछले कुछ समय से देखने को मिल रहा है। दूसरी बात, इस शेयर की यदि पिछले पाँच दिन में देखें तो नीचे से वापसी करने का प्रयास ये शेयर कर रहा है। एक महीने में यहाँ पर इस शेयर में निगेटिव रिटर्न है। अब ये निगेटिव रिटर्न एक महीने में, छः महीने के अंदर यदि देखें तो थोड़े से पॉजिटिव रिटर्न यहाँ पर नजर आते हैं। इस तरह से हाई, फिर इस हाई को ये शेयर इस वाले हाई को तोड़ नहीं पाया, इससे दूसरा हाई बता दिया, तो जो कि एक लोअर ट्रेंड को दर्शाता है। अभी इसमें डाउन साइड का मूवमेंट और हो सकता है इस बड़े छः महीने के टाइम फ्रेम को देखते हैं यदि हम। चलिए वो तो चार्ट पर हम सारी बातें क्लियर करेंगे, लेकिन उससे पहले एक खबर मेरे पास इस शेयर के बारे में, उसको भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन बढ़ती हुई मार्केट में ये शेयर गिर रहा है, इसके पीछे थोड़ा सा कहीं ना कहीं मुझे इस शेयर पर डाउट लगता है। तो चलिए कोई नहीं, सारी बातें करेंगे आज की इसी वीडियो में। तो, तो यहाँ पर देखिए tata teleservices share price outlook, इस ttml a good buy. यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं, ttml का शेयर, ये उस दिन की न्यूज़ है अठारह मई की, जब ttml का शेयर एक सौ सैंतीस पर ट्रेड कर रहा था तब ये खबर आई। और इसका जो वी पिछले वीक का लो है वो है एक सौ सत्रह। आज की डेट में ये ट्रेड एक सौ सैंतीस से बहुत नीचे कर रहा है। लेकिन जो खबर मैं आपको बताना चाहता हूँ सीधे उस पर लिए चलता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए, turning to daily chart, TTML share are thinly trade in Mumbai, further stock has been downward trend, मतलब कि डाउनवर्ड ट्रेंड में ये स्टॉक अभी चल रहा है, जो कि मैं वीडियो शुरू होने से पहले भी आपको बता रहा था। इसका हाईएस्ट लेवल है दो सौ ग्यारह है, जो कि इसने अप्रैल में टच किया था। पच्चीस दिन के मूविंग एवरेज से थोड़ा सा नीचे चल रहा है, जो कि इस शेयर के लिए अच्छी बात नहीं है। ऐसे में इस शेयर को ये कह रहे हैं कि ये बेरिश मूवमेंट और दे सकता है ये शेयर, जब तक ये डेढ़ सौ का लेवल अपसाइड में पार नहीं करता है। कोई बात नहीं, अभी देखते हैं इस शेयर में कि आगे चार्ट क्या कहता है इस शेयर के बारे में। दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, ये है ttml share का चार्ट। बहुत अच्छी तरह से इस चार्ट पर आपको समझाऊंगा सारी बातें। देखिए दोस्तों, ये तो आपको मैं थोड़ा सा पूरा चार्ट ही दिखा दिया है। यहाँ पर आप देखिए, अभी मैं जो अभी हाल फिलहाल में चल रहा है वो आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर देखिए, ये इसने हाई बनाया, फिर अगला जो हाई है वो पिछले हाई से कम है, यानी कि डाउन ट्रेंड। अभी इस हाई के बाद ये हाई बनाया है जो कि पिछले हाई से कम है, फिर डाउन ट्रेंड, ये वाला तीसरा हाई भी पिछले हाई से कम है।
तो दोस्तों अभी ये शेयर डाउन ट्रेंड में है, अभी और भी नीचे जा सकता है, लेकिन फिर भी एक जो अच्छी बात मुझे यहाँ पर देखने को मिली वो ये है कि 200 EMA के ऊपर दो बार ये स्टॉक सपोर्ट ले चुका है और ऐसा हो सकता है कि यदि तीसरी बार यहाँ पर आए तो नीचे की तरफ आपको मूवमेंट यहाँ से देखने को मिल सकता है। लेकिन फिर भी आप तीसरी बार भी कोशिश करते हैं कि यहाँ से सपोर्ट ले फिर ऊपर जाए, लेकिन ख़रीदारी का मतलब यहाँ पर नहीं बनता है। ख़रीदारी आपको करनी है तो ये लेवल, ये वाला लेवल डेढ़ सौ रुपये का लेवल ऊपर की साइड में यदि ये स्टॉक क्रॉस करता है तो आप यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं 120 के स्टॉप लॉस से, और टारगेट यहाँ पर जो रहेगा एक सौ नवासी रुपये या उसके बाद दो सौ रुपये का टारगेट आप यहाँ से बड़ी आसानी से ले सकते हैं। लेकिन हाल फिलहाल में मुझे नहीं लगता कि आपको इस शेयर के अंदर कोई पोजीशन बनानी चाहिए। तो दोस्तों ये मेरा एनालिसिस है इस शेयर के ऊपर। आपको यदि निवेश करना है तो इस एनालिसिस के साथ अपना एनालिसिस भी जोड़ें और अपने रिस्क पर ट्रेड करें, उससे आपका रिस्क भी कम हो जाएगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। जय।